तो दोस्तों दो चार दिन से गर्मी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, हिमाचल में भी पारा बहुत ज़्यादा ऊपर चला गया है। हम लोग बारिश का इंतज़ार कर रहे हैं लेकिन बारिश नहीं आ रही। बारिश ऊपर धर्मशाला में तो लगातार हो रही है लेकिन यहाँ नीचे कांगड़ा में नहीं हो पा रही। बहुत ज़्यादा गर्मी है, सांस लेना भी मुश्किल हो रहा है। और ऐसे वक्त पर हमारे जो छोटे नवाब, हमारे जो छोटे शहंशाह हैं आरब्ध एरी, उन्होंने ज़िद की है कि वो पार्क में जाएंगे, वो मान नहीं रहे। तो ऐसा करते हैं, पार्क में चलते हैं। Hi friends, this is Himachal I take and welcome back to my new episode. और हम लोग जा रहे हैं अब पार्क में क्योंकि गर्मी बहुत हो चुकी है। एरी ज़िद कर रहा था कि पार्क में जाना है और इस वक्त हमें भी यही सही लगा कि यार पार्क में चलते हैं, थोड़ी ठंडी हवा खाएंगे और बच्चे भी थोड़ा खेल लेंगे झूलों के ऊपर। एरू कहाँ चलना है बेटा? कहाँ?
पार्क में।
पार्क में जाओगे? ठीक है, अगर नहीं जाएंगे तो
जानते मार डालूंगा ले।
ठीक है, जिद नहीं करेंगे, हम चलेंगे। ठीक है, हमारे साथ कुहू भी जाएगी। कुहू चलो। तो दोस्तों हमारे साथ ये हमारे पड़ोसी जुड़ गए हैं, अनन्या के मम्मी अनन्या और अमर। अमर कहाँ है? ये ये अमर भी आ गए साथ में। तो हम लोग सब मिलकर अब जा रहे हैं पार्क की तरफ।
हाँ।
पार्क जो है हमारे घर से लगभग डेढ़ दो किलोमीटर ऊपर है, चढ़ाई पे है। गर्मी बहुत ज़्यादा हो गई है इसलिए चलने में थोड़ी दिक्कत थी और बच्चे ज़्यादा साथ में हैं। हम लोग गाड़ी लेके निकले हैं ताकि जल्दी जा पाएँ और जल्दी आ पाएँ, अंधेरा हो जाता है। अक्सर हम जब जाते हैं टाइमली, अगर थोड़ा गर्मी कम हो तो हम लोग यहाँ से पैदल जाते हैं टहलते हुए। आज गाड़ी में जा रहे हैं, थोड़ी देर भी हो गई है, थोड़ी देर में अंधेरा हो जाएगा, इसलिए गाड़ी में जा रहे हैं ताकि जल्दी वापस आ पाएँ। और ये सड़क के बिल्कुल साथ नीचे देखिए दरिया। शाम के वक्त यहाँ पे ठंडी ठंडी हवा चलती है, इसलिए अक्सर लोग इस रोड पे टहलने आते हैं जो भी यहाँ रहते हैं।
जिंदगी हो तो ऐसी हो।
तो दोस्तों हम लोग पहुँच चुके हैं यहाँ पार्क में। इतना रश नहीं होता, गांव का पार्क है छोटा सा। हिमाचल में तो पहले अक्सर पार्क देखने को मिलते नहीं थे, इतने पार्क नहीं होते थे, क्योंकि यहाँ पर ये कुदरत ने बहुत अच्छे पार्क बना रखे हैं, चारों तरफ खेत हैं, हरियाली है, तो यहाँ पार्क की उतनी ज़रूरत नहीं रही। लेकिन अब कुछ समय से जो है यहाँ पे थोड़ी क्रांति आई है और यहाँ की जो पंचायतें हैं उनमें पार्क बनाने की एक प्रथा जो है वो शुरू हो चुकी है। ये देखिए आप मेरे पीछे, ठीक छोटे छोटे से पार्क हैं लेकिन बच्चों को खुशी देते हैं।
किसने झूलना है? क्या हुआ? स्विंग तो ए, एक दो बार उसको दे देना मौका बेटा, फिर तू अरे आप भैया को भी देंगे ना बारी इसके बाद, ठीक है। अच्छा अभी दोगे, वेरी गुड। ये बच्चा तो अभी मान गया, वेरी गुड, ये बहुत अच्छा बच्चा है, वेरी गुड। आप ठीक है, खुश है? ये अक्खू और एरी में हमेशा टाई हो जाता है। ये दोनों को वो चीज़ चाहिए होती है जो मतलब एक को चाहिए दूसरे को भी वही चीज़ चाहिए एक ही वक्त पे, तो हमेशा इन लोगों में झगड़ा होता रहता है। घुमाता हूँ बेटा, घुमाता हूँ। अरे कुहू भी बैठेगी, कुहू को बिठाओगे कोई? अमर अमर उसको बिठा, कुहू को, पर ये गिर जाएगी, गिरेगी तो नहीं, संभाल के बिठाना है इसको। आ जाओ आ जाओ आ जाओ, वो डर रही है क्या? उधर आओ, उधर उसके पास बैठना है। एरी आओ, चलो चलो चलो, चढ़ जाओ चढ़ जाओ मेरे बेटा, चढ़ जाओ, वेरी गुड। एरी रुको, वो आ रही है आ रही है, बस गिरना नहीं बेटा, आप बैठ जाओ, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, बस बस बाबू बैठ जाओ, बैठो बैठो, वेरी गुड। और ये मैं झूला देना शुरू करता हूँ, वेरी गुड। एरी कैसा लग रहा है बेटा? बहुत अच्छा, वेरी गुड। चलो घूमो। कुहू कुहू। बच्चों को इस तरह का माहौल झूले झूल कर खासकर बहुत अच्छा लगता है। हम लोग भी जब छोटे थे और हमारे शहर में भी एक पार्क होता था, संजौली में हम रहते थे शिमला में, तो हम लोग भी अक्सर कई घंटे जो पार्क में गुजार दिया करते थे। तेज़ घुमाऊँ, बच्ची बैठी है छोटी साथ में। हाँ जी बेटा, धक्का देता हूँ, एक सेकंड पहले इसको घुमा के। ये देखो भाई साहब, मेरी ड्यूटी लगी है इन बच्चों को झूले झुलाने की। लो आप भी लो, ये अनन्या भी लेगी, ये सब झूले लेंगे। जोर से कहाँ जाएगा बेटा? यस वेरी गुड, खुद ट्राई करो। यस बेटा घुमा रहा हूँ। कुहू दीदी दीदी है दीदी है। अरे रुको रुको रुको, गिरना मत वहां से। अरे देखो इन लोगों ने मुझे पागल कर दिया भाई, परेशान कर दिया। एक को सुनो दूसरे के देखो। अरे बाप रे बाप, रेन आराम से दोनों पैर एक जगह पहले इसको पॉइंट उस पर रख, सेंटर में,
चलता भाई दूसरा है, जैसी मैं इसका वो करती हूँ, दूसरा पता नहीं कहाँ पहुंच जाता।
अपने आप चल पड़ता है। नहीं नहीं गिरती, ये देखो, नहीं हिलना नहीं हिलना नहीं हिलना नहीं हिलना नहीं, गिरेगी फिर। रुक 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 जा रुक जा, कुछ नहीं होता। मेरी बीवी ने बच्चों के शौक शौक में पंगा ले लिया है, अभी घबरा रही है। आप लोग भी देखो बेटा, पीछे रहना, मम्मा से उतरा नहीं जा रहा, गिर जाएगी। आगे हाथ उतारेगा। रुको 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 रुको, मैं उतारता हूँ। अक्खू नहीं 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 नहीं, वो गिर जाएगी सच में। इधर छोड़, नहीं होगा बेटा, उतर गई। <laughs>
वो कैसे देख रही है?
कुहू को भी झुलाओ भाई, कुहू इधर आओ।
खिलाओ ना यार।
हाँ हाँ झुला रहे झुला रहे, चलो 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 चलो, आपको भी दे रहा हूँ भाई।
मजे नहीं आ रही।
बेटा ऐसे पीछे को नहीं लटकना यार, गिर जाएगा।
कर रहा है इसको, पीठ पे मत देना धक्का।
एक जगह एक जगह रहना, ऐसे उल्टा नहीं होते, पीछे गिर जाओगे नीचे।
तू बेचारी अकेली खड़ी है।
कुहू वो वो सुनी नहीं, इधर आ जाओ इधर। ओह, तो ऐसा अक्सर होता है दोस्तों, हमारे अंदर का बच्चा भी बच्चों के साथ साथ बाहर आ जाता है इस तरह के माहौल में। अब ये देखिए, बच्चों के साथ साथ उनकी माएँ भी झूले का जो है वो आनंद ले रही हैं। ये लोग भी बच्चों की तरह जिद कर रही हैं, हमें झूला झुलाओ। ये ट्रेन यहाँ से कौन उतारेगा? यहाँ से उतर जाती है। चल ठीक है, उस पर चढ़ना है एक बार फिर से जाना है, वो खाली पड़ा है। तू तो चले जाएगा। जा तो कुहू को लेके जा बेटा साथ में एक जगह।
भाई ये वाला बड़ा मेरे को करने में बड़ी मजा आती है।
क्या हो रहा है, चुभ रही है, क्या हुआ? आराम से, अरे गिरेगा बच्चों, पीछे से पकड़ना साथ।
ओए एरी को मत फेंक।
वेरी गुड, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, चलो।
मैं अब तेज करने आ गया हूँ। फुल स्पीड अमर, फुल फुल
अरे स्लाइड पे आ जा बेटा, आ जा, आ जाओ, कोई बात नहीं, नीचे आ जाओ, इसको आ जाएगी साथ में, आ जाएगी साथ में। अरे क्या कर रहे हो आप, आ जाओ बेटा।
तू
अरे वेरी गुड, आ जाओ आ जाओ, नीचे तक आ जाओ।
मम्मी बैठो।
यस, झूलों के किनारे पे घास उगाई है।
मम्मी
लॉकडाउन के दौरान यहाँ कम लोग ही आते हैं, बस हम ही आए हैं।
अमर को चलाने
अब यहाँ के यहाँ पार्क में जो सबसे छोटे बच्चे हैं वो दिखाते हैं आपको। ये देखिए, दो छोटे छोटे बच्चे झूल रहे हैं। <laughs>
हम बच्चे हैं। मम्मी ये आगे को नहीं चलती।
आजो आजो, वेरी गुड। और कुहू भी स्लाइड का मज़ा लेते हुए।
अब इस अब इस इसको आगे है ना सबसे छोटा बच्चा।
अरे अडल्ट्स के लिए नहीं है ये,
मैटर नहीं
अडल्ट नहीं है, तू तो सीनियर सिटीजन है।
अबे साले, तभी मेरा माफ करना, गुस्से में इधर उधर निकल जाता हूँ।
भाई, मैं का बच्चा, किसका छोटा भी बच्चा।
अरे क्या कर रहे हो, साइकिल चलाओगे?
चल इसमें उल्टा कर। हाँ मैं मेरी
लेकिन ये तो बड़ों वाली साइकिल, आपके तो पैर नीचे पहुंचेंगे नहीं बेटा।
अबे अबे
बिठा दूं? ओके चलो बिठाता हूँ। एरी अब खुश है आप, पार्क में आके खुश हैं?
और कस की घुमा
ठीक है, घर वापस जाना है यहीं रहना है?
तो फिर मैं कैसे
तो अंधेरा हो जाएगा थोड़ी देर में फिर।
तो गाड़ी में चलेंगे, गाड़ी है हमारे पास।
गाड़ी है हमारे पास, ठीक है चलो ठीक है। और ये कुहू झूला झूलते हुए, ओ कुहू क्या कर रहे हैं कुहू?
ऐसे नहीं, स्माइल करो। मेरे हाथ ना
ओ
मैंने इसमें प्रैक्टिस कर रही। सीधी खड़ी, सीधी बैठ।
एक्सरसाइज कर रही है, एक्सरसाइज। ओहो हो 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 वाह, एक्सरसाइज कर रही है। हाँ आप भी कर रहे हो, वेरी गुड वेरी गुड। ये दो बच्चे सबसे ज़्यादा एक्सरसाइज कर रहे हैं यहाँ पे। और ये पार्क के बिल्कुल साथ आम का पेड़, आम का पेड़ नहीं, आम के पेड़ पीछे जहाँ तक नज़र आपकी जा रही है काफ़ी दूर तक सारे आम के पेड़ हैं, बाग कह सकते हैं आप आम का। मतलब यहाँ आओ, Bacchon ke saath टहलो, ठंडी हवा खाओ, उन्हें झूला झुलाओ और जाते वक्त ये आम जो है अपने घर ले जाओ। अगर कच्चे हुए तो चटनी बना के खाओ और पक्के हुए तो चूस के खाओ, मतलब सोने पे सुहागा। अरे बेटा चलें अब?
नहीं।
क्यों, अब रात हो रही बेटा, अंधेरा हो रहा है, अब चलना चाहिए। ठीक है चलें बच्चों, चलो अंधेरा हो रहा है अब, है ना,
चलो फिर अंधेरा हो जाता है ना। एक बार मेरे को ये करने दो। नहीं बस हो गया, बस करने दो, ऐसे तो तुम यहीं रहोगे।
चलो।
चलो।
तो फ्रेंड्स अब रात हो चली है और हम लोग वापस निकल रहे हैं घर के लिए। बच्चों अब खुश हो?
हाँ।
खुश हो सब लोग?
हाँ। हाँ।
ठीक है चलें घर वापस।
यस।
चलो। तो फ्रेंड्स हम लोग वापस पहुंच गए हैं घर और अंधेरा हो चुका है। आप लोगों को पार्क की ये सैर बच्चों के साथ कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जल्दी मिलते हैं किसी और वीडियो में। Till then take good care of yourself and it's goodbye from my side.